यदि विनाश चाहता है, यदि डिस्टोर्शन या डिस्ट्रक्शन जिसको कहते हैं हम, डिस्ट्रक्शन, यदि डिस्ट्रक्शन आप करना चाहते हैं तो आज से आप जो है वो विध्वंसकारी नीति पे काम कीजिए। आप जो है बांटना शुरू कर दीजिए, डिवाइड करना अर्थात जो है या तो फिर लड़ना, ठीक है, किससे लड़ना, तो यहाँ पे जहाँ पे आप रहते हैं वहीं पे लड़ना शुरू कर दीजिए, विध्वंस हो जाएगा। यदि आप एक परिवार में रह के यहाँ पे जो है लड़ना स्टार्ट कर देते हैं तो परिवार को विध्वंस होते समय नहीं लगता। यदि आप जिस समाज से आते हैं उसी समाज में रह के उस वहीं पे लड़ना शुरू कर दे तो वो पूरे समाज के लिए हानिकारक है। उसी प्रकार राज्य और उसी प्रकार जो है वो देश, कहीं पर भी यदि आप जो है इस प्रकार के हमेशा जो है वो विरोधभाषी बात करने लगते हैं तो उस जगह का, उस राष्ट्र का, उस समाज का और उस परिवार का जो है विध्वंस होते देरी नहीं लगता है। ये विद्वान लोगों का कहना है, कोई हमारा कहना नहीं है। तो ये लोग तो ये विद्वान लोग यही कहते हैं। अब यहाँ पे यह जो एक राष्ट्रीय जिसको RSS कहा जाता है, RSS एक जो है, क्योंकि हमने देखा है बहुत सारे लोगों को जो है परिभाषा जो है वो नहीं पता है, जिन जो बताया जाता है वो धूमिल कर दिया जाता है। आपका आज यह ग्लोबल एरा है, समझिएगा थोड़ा सा ध्यान से, ग्लोबल टाइम है, टाइम जो है ग्लोबल है, इसमें किसी का अपना जो है किसी राष्ट्र का नहीं है। कंटेंट लिखाता है रूस में, पढ़ा जाता है यूक्रेन में, कंटेंट लिखाता है अमेरिका में, पढ़ा जाता है यूक्रेन में, समझ रहे हैं। तो इस तरीके की चीज़ जो है होती रहती है, जिस वजह से आपकी राष्ट्रीयता की भावना जो है लोगों के अंदर समाप्त होता जाता है। ऋग्वेद में सबसे प्रथम बार ये राष्ट्र शब्द जो है, ये राष्ट्र शब्द का जो है वो परिभाषा आपको शब्द देखने में मिला था। तो दोस्तों ये RSS वाले क्या करते हैं, इनका नाम जो है बहुत फैला फैला हुआ नाम है कि RSS, कोई कहेगा देख रहे हैं यहाँ पे लिखा है हिंदूवादी राष्ट्र, हिंदू राष्ट्रवादी। हाँ, ये हिंदू राष्ट्रवादी क्या होता है? राष्ट्रवादी तो कुछ हिंदू या मुसलमान नहीं हो सकता। हिंदू राष्ट्रवादी यदि हिंदू है तो सही है, और यदि मुसलमान है फिर भी सही है, यदि सिख है या जैन है, कोई भी धर्म हो, यदि वो राष्ट्रवादी है तो राष्ट्रवादी है। हिंदू राष्ट्रवादी क्या होता है तो यह समझ नहीं आता, लेकिन यहाँ पे लिखा हुआ है, देख लीजिए आप पहले ही हिंदू राष्ट्रवादी। लेकिन ये क्या कहता है दरअसल RSS अपना फुल फॉर्म क्या बताती है कि राष्ट्रीय स्वयं सेवक। स्वयं और सेवक का मतलब क्या होता है, जिस दिन से आप उठ खड़े हुए और अपने देश के लिए कुछ कोई नया काम करने लगे या देश को जोड़ने का, भाईचारगी स्थापना करने का, ज्ञान प्रचार प्रसार करने का, तो आप देखेंगे कि आप स्वयं सेवक बन गए। आज जितने भी लोग विकीपीडिया पे काम करते हैं, ये यूट्यूब पे काम करते हैं, तरह तरह की शैक्षिक संस्था चलाते हैं, बच्चों को पढ़ाते हैं, ठीक है, उसको जो है शिक्षा देते हैं, कोई जो है वो समाज के लिए कोई सामाजिक जागरूकता की काम करते हैं, वो सब एक प्रकार से स्वयं सेवक है। अर्थात जो है उसकी भावना जो है किसी न किसी प्रकार से राष्ट्र की प्रगति से ही जुड़ा हुआ है, वो सब जो है वो स्वयं सेवक है।
लेकिन समझाया क्या जाता है, कुछ है, जैसे कि हम लोगों को जो है हमने पहले ही वीडियो, इससे पहले वाले वीडियो में आपको बताया था कि कहा जाता है ये ऊपरी जाति है, ये निचली जाति है। दरअसल मामला क्या है, ये जो एक ट्री बनता है फैमिली ट्री, तो फैमिली ट्री के नीचे में जो लोग वंश चला है उसको निचली जाति और ऊपर वाले को ऊपरी जाति कहा जाता है। लेकिन हम लोग समझते क्या है, हम लोग तो समझते हैं मतलब छोटा जाति हम हो गए और वो जो है बड़ा जाति, या इस तरीके का जो है मानसिकता निकलता है लोगों को। इसलिए ज्ञान ही सर्वोपरि है और ज्ञान से ही बहुत सारी चीज़ आप समझ सकते हैं। राष्ट्रवादी और ये स्वयं सेवक जो है, स्वयं सेवक ये बहुत बड़ा कल्पना है। स्वयं सेवक का मतलब होता है आप सेल्फ, यदि कहीं पर कोई राष्ट्र के हित में काम कर रहे हैं तो आप स्वयं ही जो है सेवक बन गए हैं राष्ट्र का, आपके को जो है वो लोग एक जो है समूह माना जाता है। हिंदू राष्ट्रवादी यह जो है बिल्कुल ही गलत बात इस शब्द के साथ जोड़ा गया है। अब बीजेपी को बता दिया गया है, देखिए इससे बीजेपी को बहुत फ़ायदा होता है, बीजेपी जो है बहुत फ़ायदा होता है। आप कभी भी ये नहीं देखे होंगे कि स्वयं सेवक जो है हिंदू मुसलमान तो कभी नहीं करता है, लेकिन इसको जो है बेमतलब में जो है हिंदू राष्ट्रवादी का नाम दे दिया जाता है। इससे क्या होता है कि हमारे मुसलमान भाई जो हैं उनको लगता है ये तो हिंदू राष्ट्रवादी है तो हम इसका विरोध करेंगे। ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। राष्ट्रवादी कोई हिंदू या मुसलमान नहीं, एपीजे अब्दुल कलाम उतने ही बड़े राष्ट्रवादी हैं जितने बड़े जो है वो प्रधानमंत्री मोदी हैं, ठीक है, पीएम मोदी हैं। दोनों जो हैं वो सब राष्ट्रवादी हैं और इसमें जो है हिंदू मुसलमान वाला बात ही नहीं आता है, ठीक है। अब देखिए जो वे व्यापा व्यापक रूप से भारत के सत्तारूढ़ पार्टी यहाँ पे लिखा हुआ और साइट नीचे देख रहे हैं कि कौन सा साइट है और कहाँ से जो है वो पूरे प्रोपेगेट होता है। तो दल जो है सत्तारूढ़ भारतीय जनता पार्टी का जो है पैतृक संगठन माना जाता है, पैतृक संगठन माना जाता है। अब देखिए इसी तरीके की भावनाएँ राष्ट्र में प्रोपेगेट किया जाता है और राष्ट्र को कमज़ोर करके राष्ट्र का विध्वंस कराया जाता है। लड़ना छोड़ दें, ठीक है, जो है एक्सेप्ट करें। सबसे अधिक यदि कष्ट में भारत बीता है तो न तो कभी जो चारों वर्ण है, ये चार वर्ण व्यवस्था जो है हमारे ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र, ये आपस में इतने बड़े जो है जुल्म सितम नहीं किए जो राष्ट्र, जब यह राष्ट्र भारत राष्ट्र जो है जब गुलाम रहा तो क्या-क्या हुआ था जरा पढ़िएगा, और पढ़ने के बाद समझ में आ जाएगा कि उस समय में क्या-क्या हो रहा था। चूल्ही जलाने पे जो कहा जाता है ना, नए चूल्हे पे यदि खाना बनाने जाएंगे तो वहाँ पर भी टैक्स लगता था। आपके परिवार में कोई आदमी मर जाता था उस पर टैक्स लगता था। आप यदि जलावन काट कर उसको जो जलाने जाते थे तो जलावन काटने पे टैक्स लगता था। यदि आपको जो है वो कहीं पर विवाह शादी करना है तो उसका टैक्स लगता था। अब कितने प्रकार के टैक्स बताऊं आपको, आप गिनते गिनते थक जाएंगे, लेकिन टैक्स नहीं समाप्त होगा। ये कहा जाता है, इसको कहा जाता है गुलामी।
लेकिन हम हर उस मुद्दे को लाते हैं सामने, आप लोगों के सामने, जिस मुद्दे पे हमें लगता है कि आप लोग गुमराह हो जाते हैं। जब भी गुमराह होते हैं तो ये जो एक शब्द है RSS, इस पे हम देखते हैं कि बहुत सारे लोग, हमारे भाई लोग जो है वो अज्ञानता के कारण जो है इस शब्द को अलग दिशा में जो ले जाते हैं उसके ही समर्थन करने लगते हैं उनको, क्योंकि वास्तविकता का ज्ञान नहीं। हम तो हमेशा जो है वो ऐसे दयनीय सनातन समाज के अंदर जो समाज है, जैसे कुछ जिनकी स्थिति, सामाजिक स्थिति, सामाजिक भागीदारी की ही आवाज़ उठाता हूँ, ठीक है। और जातियों को जो है बड़े छोटे की भाव और जो है भेदभाव जो होता है समाज में, उसको मिटाने के लिए ही दिन रात काम करता हूँ, ठीक है। तो हमारा कोई अपना व्यक्तिगत जो है वो यह नहीं है कि कोई आपको आपके ज्ञान के लिए, ज्ञान यदि आपको है तभी आप समझिए इसको, इसके मतलब दरअसल क्या होता है। तो I hope so कि आप लोगों को राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ जो है ये RSS क्या है वास्तव में उसका पता चला होगा। I hope so. मिलते हैं आगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय।